नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात का विषय संस्कृत। संस्कृत में पाठ छह है, विज्ञानस्य चमत्कारः, विज्ञान का चमत्कार। यहाँ पर हम देखेंगे कि विज्ञान ने क्या क्या चमत्कार करें, कौन कौन से उपकरण यंत्र हमें दिए हैं। इससे इस पाठ का नाम क्या है, विज्ञानस्य चमत्कारा। पहला आपका है एत विज्ञानस्य युगम, यह विज्ञान का युग है। एतत् मतलब यह, विज्ञान मतलब विज्ञान से मतलब विज्ञान, युग मतलब अभी का जो युग है, यह विज्ञान का युग है। अत्र तत्र सर्वत्र, यहाँ वहाँ सभी जगह, विज्ञानस्य चमत्काराणां वयं पश्यामः, हम यहाँ वहाँ सभी जगह विज्ञान के चमत्कार को देखते हैं। पश्यामः का मतलब होता है देखना, वयम का मतलब होता है हम, ठीक है। तो हम यहाँ वहाँ सभी जगह क्या देखते हैं, विज्ञान के चमत्कार को देखते हैं। एषः भ्रमण भाषः, यह भ्रमण भाष, भ्रमण भाषः का मतलब आपका होता है मोबाइल। भ्रमण भाषा, भ्रमण मतलब चलना, भाषा मतलब मोबाइल, मतलब चलता फिरता है ना। जनाः भ्रमण भाषणेन परस्परम वार्तालाप कुर्वन्ति। चित्र में दिखाई दे रहा है ये क्या है, आपका मोबाइल है। लोग, जना मतलब लोग, भ्रमण भाषा मोबाइल से परस्पर एक दूसरे से वार्तालाप कुर्वन्ति मतलब बातचीत करते। देखो ये यहाँ पर व्यक्ति बात कर रहा है, तो यह मोबाइल है। लोग मोबाइल से आपस में एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, फ्रिज दिखाई दे रहा है, रेफ्रिजरेटर है। एतत् शीतकम, यह फ्रिज है। जनाः शीतकस्य शीत पेयम पिबति, लोग ठंडे पानी को पीते हैं। लोग रेफ्रिजरेटर में क्या रखते हैं, ठंडा पानी, और हम ठंडा पानी पीते हैं। फिर आपका आता है, आपको यहाँ क्या दिख रहा है, कंप्यूटर। कंप्यूटर को संस्कृत में कहते हैं संगणकम। क्या कहते हैं, संगणकम। एतत् संगणकम, यह कंप्यूटर है। यशः संगणकम चलाती, यश कंप्यूटर को चलाता है। दिख रहा है ये बालक यहाँ पर कंप्यूटर को चला रहा है। संगणके विविधानि कार्याणि सरल शीघ्रं च भवन्ति। कंप्यूटर से अलग अलग कार्य बहुत ही सरल और जल्दी से हो जाते हैं। भवन्ति का मतलब होता है होना। तो कंप्यूटर से क्या है, विविध कार्य बहुत सरल और शीघ्रता से होते हैं। नेक्स्ट है आपका दूरदर्शन। क्या है, टीवी। एतत् दूरदर्शनम, यह टेलीविजन है।
जनाः दूरदर्शन माध्यमेन वार्ता, चलचित्राणि, विविधानि कार्यक्रमाणि पश्यन्ति, शृण्वन्ति व। पश्यन्ति मतलब देखना, शृण्वन्ति का मतलब होता है सुनना। तो लोग दूरदर्शन के माध्यम से वार्ता को सुनते हैं, चलचित्रों को देखते हैं। आपने देखा है कार्टून वगैरह आप देखते हो, आपको आवाज भी सुनाई देती है, हम देखते हैं तो वो सारे चलचित्र होते हैं, चलने वाले चित्र। तो हम चलचित्र को देखते हैं और विभिन्न विभिन्न कार्यक्रम हम दूरदर्शन पर देखते हैं। आप भी देखते हो या नहीं देखते? हम विभिन्न विभिन्न कार्यों को क्या करते हैं, दूरदर्शन पर देखते हैं। एतत् विमानम अस्ति, यह क्या है? विमान है, हवाई जहाज है। विमानम आकाश मार्ग के चलती, आकाश मार्ग मतलब होता है आपका आकाश मार्ग। कौन सा? आकाश मार्ग। तो विमानम आकाश मार्ग पर चलता है। हवाई जहाज कहाँ उड़ता है बताओ मुझे? आकाश में। विमान यात्रा रोमांच ददाती, रोमांच मतलब बहुत अच्छा लगना, हमें क्या करता है, बहुत अच्छा लगता है। तो जो विमान यात्रा होती है वो बहुत ही रोमांचित होती है, हमें रोमांच देता है। ददाती का मतलब होता है देना। विमानेन दूर स्थानस्य यात्रा शीघ्रम पूर्णा भवति, विमान से दूर की यात्रा जल्दी से पूर्ण हो जाती है। हम है ना एक देश से दूसरे देश जाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? हवाई जहाज का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट आपको चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? पंखा। एतत् व्यजनम, व्यजनम मतलब होता है पंखा। क्या होता है आपका? पंखा। व्यजनम भ्रमणम करोति, ये क्या करता है? घूमता है। भ्रमणम का मतलब होता है घूमना। व्यंजनम तापम हरती, और ताप को हरता है। किसको? गर्मी को क्या करता है? हरता है ना, गर्मी को। ताप मतलब गर्मी को क्या करता है? हरता है मतलब कम करता है। तो आपने देखे हमने यहाँ पंखा, हवाई जहाज, टेलीविजन, कंप्यूटर, फ्रिज और मोबाइल देखा। ये सब हमारे की किसकी देन है? विज्ञान की है। इसीलिए इस पाठ का नाम रखा है विज्ञानस्य चमत्काराः। अब यहाँ पर देखो आपको टिप्पणी दे रखी है, भ्रमण भाषा, मोबाइल, संगणक, कंप्यूटर, चाल्यति चलता, शीतक्रम फ्रिज, वार्ता समाचार और व्यंजनम मतलब पंखा। ये अभ्यासक्रम आपको अपनी कॉपी के अंदर करना है। आया समझ में? धन्यवाद बच्चों।